Hello friends, welcome back. चलिए CHAPTER 28 हम स्टार्ट करते हैं, पार्ट थर्ड। इसमें हम judicial activism के बारे में पढ़ेंगे। ये काफ़ी एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है, ये हमेशा न्यूज़ में रहता है जब जुडिशरी अपने आप से कुछ ऐसे डिसीजंस देती हैं, ठीक है। तो इससे पहले हम पढ़ चुके हैं judicial review के बारे में, ठीक है, judicial review के बारे में पढ़ चुके हैं। तो judicial review और judicial activism में थोड़ा सा फ़र्क होता है, ठीक, वो हम देखेंगे अभी। तो जिस तरीके से हमें पता है कि judicial review का ओरिजिन यूएसए में होता है, उसी तरीके से judicial activism का भी ओरिजिन आपको यूएसए में देखने को मिलेगा। इंडिया में नाइनटीन सेवेंटीज़ के आसपास यहाँ पर वी आर कृष्ण अय्यर और जस्टिस पी एन भगवती के द्वारा इंडिया में इसको इंट्रोड्यूस किया जाता है, ठीक है। अगर हम मीनिंग की बात करें कि judicial activism का मतलब क्या होता है, तो एक्टिविज्म का मतलब क्या होता है, यानी कि एक्टिव होना। तो कभी-कभी जुडिशरी क्या होती है कि अपने आप किसी, अ, किसी भी मैटर को संज्ञान में लेती है, यानी कि अपने आप लाइट अपने, अ, अंडर में लेती है और उसके ऊपर वो अपना ऑर्डर देती है, ठीक है। तो मेनली इस तरीके judicial activism, activism जो है वो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन के द्वारा किए जाते हैं, पीआईएल जिनको कहते हैं। पीआईएल क्या होते हैं? पीआईएल एक मैकेनिज्म है, ठीक है, ये एक प्रोसेस है, एक मैकेनिज्म है जिसके थ्रू कोई भी पार्टी यहाँ पर जुडिशरी तक वो अपने ग्रीवेंसेस को पहुँचाती है, ठीक है। तो ये ज़रूरी नहीं है कि जो वहाँ केस लेके जा रहे हैं, मान लीजिए कि एक पर्सन ए है और एक पर्सन बी है, ठीक है। ए पर्सन कोई ऑफेंसिव है, मान लीजिए कि ये कोई चाइल्ड है, इसके राइट्स का वायोलेशन हो रहा है, इस बात का पता बी को चला। अब ये बच्चा जो है ये तो कोर्ट में नहीं जा सकता ना, क्योंकि पहले तो उसको जानकारी ही नहीं है कि एक्चुअली में इसके राइट्स का वायोलेशन हो रहा है, तो उसके लिए उसको क्या करना चाहिए, उसको नॉलेज ही नहीं है। अब इस बी को पता चला कि ऐसा हो रहा है, तो बी क्या होगा कि इस चाइल्ड के बिहाफ पर ये जाएगा एक पीआईएल लेकर, ठीक है, supreme court के पास या फिर हाई कोर्ट के पास भी जाते हैं, ऐसा नहीं है, ठीक है, supreme court हाई कोर्ट दोनों के पास जाते हैं। तो ये supreme court के पास पहुँचा, हम supreme court का एग्जाम्पल ले लेते हैं। तो ये supreme court के पास पहुँचा, तो ये ले गया किसके बिहाफ पर, इसके बिहाफ पर। तो यहाँ पर एग्रीव्ड, जो ग्रीव्ड पार्टी होती है, यानी कि जो जिसके राइट्स का वायोलेशन हो रहा है, डायरेक्ट जरूरी नहीं है कि वही जाए, उसके बिहाफ पर दो कोई भी जा सकता है। तो जनरली एनजीओ वगैरह जो होते हैं या कोई एसोसिएशंस होती हैं वो ये काम करती हैं, ठीक है। तो अब मान लीजिए कि पीआईएल अब supreme court के पास पहुँचा, supreme court ने इसे एक्सेप्ट कर लिया, इस पर सुनवाई की और यहाँ पर supreme court कुछ गाइडलाइंस लेके आएगी, ठीक है, यहाँ पर supreme court कुछ गाइडलाइंस लेके आएगी कि किस तरीके से चाइल्ड के राइट्स को सिक्योर करना चाहिए, और इसके लिए क्या करेगी गवर्नमेंट को कहेगी कि आप इस मामले से रिलेटेड कोई एक्ट या कानून लेके आइए, और जब तक कोई एक्ट या कानून नहीं आता है तब तक मेरे दिए गए गाइडलाइन के अकॉर्डिंग ही काम होगा। तो यहाँ पर जुडिशरी ने क्या किया कि एक्चुअली ये काम था किसका, लेजिस्लेचर का, और अगर एक्ट बना हुआ है तो ये काम किसका था, एग्जीक्यूटिव का, उसको इम्प्लीमेंट करना, लेकिन उन्होंने नहीं किया। ठीक है, तो यहाँ पर जुडिशरी क्या करती है कि ये खुद आगे आके ऑर्डर्स देती है और गाइडलाइंस जा, जारी करती है जिसके बेसिस पर काम हो। तो इसको हम कहते हैं प्रोएक्टिव मेजर, यानी कि खुद से आगे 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 आना। ये judicial review से डिफरेंस है। judicial review में क्या होता है कि एक एक्ट बन गया, ठीक है, अब ये पहुंचा कोर्ट में और कोर्ट ये डिसाइड करेगा कि ये एक्ट जो है कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग है या नहीं है। तो इसको कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी चेक करना, इसको हम judicial review में रखते हैं। लेकिन judicial activism में क्या होता है कि यहाँ पर जुडिशरी गाइडलाइंस देती है, कुछ रूल्स खुद ही बना के देती है कि ये ये प्रोसीजर्स होने चाहिए। जैसे पिछले साल एक न्यूज़ में काफ़ी रहा था हैदराबाद इनकाउंटर, ठीक है, आपको पता होगा कि एक आ, लड़की थी जिसका मर्डर हुआ था, ठीक है, तो वहाँ पर क्या किया है कि जो इसके व्यक्त, ये जो इसके ये करने वाले जो लोग थे, पुलिस ने उसको इनकाउंटर किया था। ये मामला फिर कोर्ट में गया, तो कोर्ट ने इसको कहा कि ये गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए, अगर इस तरीके से पुलिस को पावर दिया गया तो फिर ये काफ़ी बुरी स्थिति हो जाएगी। तो उसके वहाँ पर भी, भी supreme court ने कुछ गाइडलाइंस दिए कि किस तरीके से ये पूरा का पूरा प्रोसेस होना चाहिए। ठीक है, अगर कोई आपको पता चलता है कि यहाँ पर ये ऑफेंडर्स हैं तो किस तरीके से आपकी वहाँ पर पहुँच होगी, अगर उनका मान लीजिए इनकाउंटर होता भी है तो उसके बाद क्या प्रोसेस किए जाएंगे, यहाँ पर सारा का सारा गाइडलाइन supreme court ने दिया। तो इसको हम कहते हैं judicial activism. ठीक है, तो ये judicial activism क्यों होता है, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है, इसके रीजंस क्या है? According to doctor B L Vadera यहाँ पर कुछ रीजंस बताया गया है, जैसे कि the government which is near collapse, जो गवर्नमेंट है जिसको आप चुन के भेजते हैं वो लगभग कोलैप्स हो गई है। ठीक है, लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव सही से अपना काम नहीं कर रहे हैं। तो जब सरकार सही से अपना काम नहीं करती तो जो लोग होते हैं, जो सिटीजन होते हैं, उनका जो कॉन्फिडेंस होता है वो धीरे धीरे कॉन्स्टिट्यूशन पर कम होने लगता है।
ठीक है, सरकार से उसका विश्वास उठने लगता है, कॉन्स्टिट्यूशन से उसका विश्वास उठने लगता है। तो यहाँ पर ये जो लोग होते हैं वो जुडिशरी से ये उम्मीद करते हैं कि जुडिशरी यहाँ पर आगे आए और लोगों के जो राइट्स और फ्रीडम्स हैं उनको प्रोटेक्ट करने का काम करे। ठीक है, कभी-कभी क्या होता है कि जजेस की अपनी पर्सनल एम्बिशंस होती हैं कि ये क्या होता है, कभी-कभी रिफॉर्म जो चलते हैं इसमें ये पार्टिसिपेट करना चाहती हैं, कुछ खुद से ही रिफॉर्म लाना चाहते हैं। तो उस केसेस में भी क्या होता है कि ये इस तरीके के गाइडलाइंस देते हैं या फिर judicial activism का ये यूज़ करते हैं। ठीक है, और साथ ही साथ ये कहते हैं कि पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशंस यानी कि जो पीआईएल है वो ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में आना चाहिए और उस पर हियरिंग होनी चाहिए। ठीक है, तो ये पर्सनल एम्बिशंस भी होते हैं जैसे साथ साथ कभी कभी क्या होता है कि आपको लेजिस्लेटिव वैक्यूम भी देखने को मिल सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि हो सकता है कि किसी मैटर पर कोई लॉ या एक्ट नहीं बना हो, ठीक है, और वो मैटर जस्ट सामने आ गया। तो जब कोई लॉ या एक्ट है ही नहीं उस मैटर पर, तो यहाँ पर भी जुडिशरी क्या होती है, कुछ गाइडलाइंस दे देती है, कुछ रूल्स बना के दे देती है कि इसको फॉलो कीजिए तब तक जब तक कि आप कोई लॉ या एक्ट ना बना लें। ठीक है, तो लेजिस्लेटिव वैक्यूम के दौरान भी इसका यूज़ किया जा सकता है। या फिर कभी-कभी कॉन्स्टिट्यूशन ही ऐसे राइट्स जुडिशरी को प्रोवाइड करती है कि आप आगे आके जो लोग हैं उनके फ्रीडम या राइट्स की आप प्रोटेक्शन करेंगे। ठीक है, तो कॉन्स्टिट्यूशन ही कभी-कभी ये आपको प्रोवाइड करता है जुडिशरी को। कैसे कैसे हमें पता चलता है कि जुडिशरी यहाँ पर judicial activism का यूज़ कर रही है, तो ये आपको डॉक्टर वंदना के द्वारा कुछ पॉइंट सुझाए गए हैं, जैसे कि expansion of rights of hearing in the administrative process. ठीक है, फॉर एग्जांपल अब क्या होता है एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसेस में, जैसे हम गवर्नर की बात करें, ठीक है, गवर्नर और जो स्टेट गवर्नमेंट होती है इनके बीच में काफ़ी आपको एक कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिलता है। जैसे खास करके जो यूनियन टेरिटरीज होती हैं, दिल्ली होगी, पुदुचेरी हो गई, यहाँ के गवर्नर में काफ़ी चीज़ें देखने को मिलती हैं। उसके बाद अगर किसी स्टेट गवर्नमेंट में सेंटर से अलग पार्टी की गवर्नमेंट है तो वहाँ पर गवर्नर स्टेट गवर्नमेंट के बीच में आपको कुछ कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिलता है। तो इससे रिलेटेड मामले जो होते हैं यहाँ पर supreme court कोर्ट कुछ अलग से गाइडलाइंस लेके आती है। ठीक है, तो ये एडमिनिस्ट्रेटिव मामले होंगे। कुछ ऐसे मामले कि एक्सेसिव डेलीगेशन विदाउट लिमिटेशंस, तो जैसे कि मैंने आपको पुलिस वाले का जो पुलिस इनकाउंटर हुआ था वहाँ पर, उसका मैंने एग्जांपल दिया, उसको यहाँ पर इंक्लूड कर सकते हैं आप। ठीक है, expansion of judicial control over discretionary power. अब यहाँ पर क्या होता है कि जैसे कि मान लीजिए कि स्पीकर की डिस्क्रिशनरी पावर है, कैसे पावर, स्पीकर स्पीकर या जो चेयरमैन होता है राज्यसभा का, इनके पास ये पावर होते हैं डिसाइड करने के लिए कि जो हमारा शेड्यूल टेन शेड्यूल टेन के अंदर जो डिफेक्शन के केसेस होते हैं वहाँ पर डिसक्वालीफाई करने का जो पावर होता है स्पीकर और चेयरमैन के पास होता है। लेकिन जुडिशरी ने कह दिया कि हम इस डिसीजंस की क्या करेंगे, रिव्यूज कर सकते हैं। ठीक है, ये मैटर हो गई। फिर इसके बाद कभी-कभी क्या होता है कि ये प्रेसिडेंट के पास हमारे पावर होते हैं आर्टिकल 71 के अंदर, जिसमें पार्डन वगैरह देने का अधिकार होता है। यहाँ पर भी जुडिशरी ने कह दिया कि हम भी इसका रिव्यू कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं जो डिस्क्रिशनरी पावर है दिए गए, हाँ ये जरूर है कि यहाँ पर जो पार्डन वगैरह दिए जाते हैं एकदम डिस्क्रिशनरी नहीं है, यहाँ पर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के एडवाइस के आधार पर ही सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन फिर भी जुडिशरी ने तो कहा कि हम इस चीज़ को रिव्यू कर सकते हैं। ठीक है, expansion of judicial review over the administration, आप इसको यूज कर सकते हैं फर्स्ट ये जो हमने देखा इसके साथ। Okay, promotion of open government, इसका मतलब ये हुआ कि गवर्नमेंट जो काम नहीं कर पा रही है, एग्जीक्यूटिव या लेजिस्लेचर जो काम नहीं कर पा रही है, वो सारे काम करने के यहाँ पर कोशिश करती है जुडिशरी। ठीक, जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट होता है तो उसको क्या होता है, पनिश करने का अधिकार यहाँ पर कोर्ट के पास होता है, लेकिन यहाँ पर भी कोर्ट अब डिस, डिस्क्रिमिनेट करती है। ठीक है, साथ ही साथ exercise of jurisdiction when none exist, कुछ ऐसे भी जुडिक्शन का यूज यहाँ पर जुडिशरी करती है जहाँ पर उसको कोई अधिकार ही नहीं है उस करने का। जैसे आप कहते हैं ना कि लेजिस्लेशन का अधिकार नहीं है जुडिशरी के पास, एग्जीक्यूट करने का अधिकार नहीं है जुडिशरी के पास, ठीक है, लेकिन आजकल ये भी काम कर रही है, इसी को तुम कहते हैं judicial activism. ठीक है, साथ ही साथ ऐसे रूल्स या स्टैंडर्ड्स या गाइडलाइंस देना जिससे इकोनॉमिक अचीवमेंट हो पाए, सोशल एंड एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स को बनाया जा सके। खास करके इस मामले में देखिएगा कि डीपीएसपी से रिलेटेड जो केसेस होते हैं, जुडिशरी यहाँ पर काफ़ी इस तरह की गाइडलाइंस या फिर ऑर्डर देते हैं यहाँ पर गवर्नमेंट को। ठीक है, यहाँ पर कुछ आपको एप्रीहेंशंस ऑफ judicial activism यानी कुछ फियर्स बताए गए हैं कि क्या-क्या यहाँ पर प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। यहाँ पर एक आइडियोलॉजिकल फियर की बात की गई है। आइडियोलॉजिकल फियर का मतलब ये होता है कि क्या जुडिशरी सबको सुपरसीड कर सकती है, चाहे वो लेजिस्लेट लेजिस्लेटिव हो, चाहे वो एग्जीक्यूटिव हो, या फिर कोई भी एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट हो, सारे के सारे काम यहाँ पर कर रही है। तो अब लेजिस्लेचर्स जो होते हैं उनकी अलग आइडियोलॉजी होती है, जो पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं उन्हीं से लोग चुन के जाते हैं, उनकी अलग आइडियोलॉजी होती है। एग्जीक्यूटिव का अलग आइडियोलॉजी है, जुडिशरी एक अलग आइडियोलॉजी पर काम करती है। उसका काम होता है जस्टिस प्रोवाइड करना, ठीक। तो क्या यहाँ पर सब कुछ क्लब हो सकता है, एक साथ आ सकता है? ये प्रॉब्लम। एपिस्टेमिक फियर्स, अब यहाँ पर जुडिशरी को, जुडिशरी को ये लगता है कि उसे इकोनॉमी के बारे में भी सब कुछ पता है, उसको साइंस एंड टेक के बारे में भी सब कुछ पता है, उसको लगता है कि सोशल साइंस के बारे में भी उसको सब कुछ पता है, ठीक है, उसको लगता है कि इंटरनेशनल अफेयर्स के बारे में भी उसको सब कुछ पता है। तो ये एक ऐसा वाइड एरिया है जहाँ पर जुडिशरी को ऐसा लगता है कि उसको सब कुछ पता है और जितने भी मैटर है, जितने भी एरियाज हैं, सब पे वो गाइडलाइंस और अपना रूल्स बना के दे सकती हैं, ठीक है। मैनेजमेंट फेयर, जब इस तरीके से काम, इनका वर्क इस तरीके से डाइवर्सिफाइड होगा तो इससे क्या होगा, जुडिशरी पर वर्कलोड बढ़ेगा। अब जब जुडिशरी पर वर्कलोड बढ़ेगा तो फिर जुडिशरी काम कैसे करेगी? आज कैसे, आज देख लीजिए बहुत सारे केसेस, करोड़ों केसेस पेंडिंग है। लेजिटिमेशन फियर, लेजिटिमेशन फियर का मतलब ये होता है कि अब ये समझिए कि इस तरीके लेजिस्लेटिव का काम किसका है, लेजिस्लेचर का है, एग्जीक्यूट कराने का काम एग्जीक्यूटिव का है। तो फिर अब ये कितना लेजिटिमेट है, यानी कि कितना ये वैध है, वैलिड है कि जुडिशरी भी इन सब सारे कामों को कर रही है। डेमोक्रेटिक फियर, सरकारें जो चुन के आती हैं वो लोगों के द्वारा चुन के जाती हैं, जो जुडिशरी होती है वो लोगों के द्वारा चुन के नहीं जाती। इस वजह से जुडिशरी जो है एक डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन नहीं होता। तो जब एक non democratic institution democratic institution को ओवर स्टेप कर रहा है तो यहाँ पर आपको कहीं ना कहीं जो डेमोक्रेसी होती है वो शायद खतरे में पड़ सकती है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर हमारा जैसा है ना कि हमारे यहाँ क्या है, हमारे सेपरेशन ऑफ पावर है, सेपरेशन है सब में। तो अगर जुडिशरी सबको ओवरटेक कर जाएगी, लेजिस्लेचर को भी, एग्जीक्यूटिव को भी, तो कहीं ना कहीं आपको वही सिचुएशन देखने को मिलेगा जैसा एक डिक्टेटरशिप में होता है, ठीक है। तो यहाँ पर डेमोक्रेटिक फेयर भी आता है कि डेमोक्रेसी कहीं कोलैप्स ना हो जाए, ये भी प्रॉब्लम है। बायोग्राफिक फियर, जब इस तरीके से सारा काम जुडिशरी करने लगेगी तो कहीं ना कहीं लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव को ये सोचना पड़ेगा कि एक्चुअली में हमारा एग्जिस्टेंस क्या है, अब हमारा आ, मतलब क्या है इस पूरे के पूरे सिस्टम में, ठीक है। तो यहाँ पर इसका मतलब ये हो गया कि एग्जिस्टेंस, यहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिलेगा, ये एक इशू क्रिएट होगा। तो कुछ फियर्स हैं जो judicial activism की वजह से क्रिएट होते हैं, ठीक है। अब इसके अपोजिट बात की गई है, अब बात की गई है जुडिशियल रिस्ट्रेन के बारे में। तो जुडिशियल रिस्ट्रेन का सीधा सा मतलब होता है कि जो जजेस हैं वो लिमिट में रह के काम करें, उनको जितना काम दिया गया वही करें, लेजिस्लेचर का काम ना करे और एग्जीक्यूटिव का काम ना करे, ठीक है। जो सेपरेशन ऑफ पावर का कॉन्सेप्ट दिया गया है इसकी इज्जत करें वो, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं जुडिशियल रिस्ट्रेंट, ये judicial activism के अपोजिट है।
ओके, नाउ यहाँ पर यूएसए में कुछ आपको क्रिटिसाइज किया गया, तो वहाँ पर यूएसए में डॉक्ट्राइन ऑफ जुडिशियल रिस्ट्रेंट यानी कि क्यों होना चाहिए, यहाँ पर कुछ बातें बताई गई हैं। इसमें से कुछ प्रोविजंस इंडिया में भी लागू होते हैं, जैसे कि court is basically undemocratic body, जैसा कि मैंने पहले बताया बताया कि जजेस जो होते हैं वो लोगों के द्वारा चुन के नहीं जाते, तो वो तो डेमोक्रेटिक बॉडी हुई नहीं, तो अनडेमोक्रेटिक बॉडी हुई, तो इस तरीके से वाइड डिसीजन लेने का अधिकार उसके पास नहीं होना चाहिए कि सारे के सारे काम वो करे, ठीक है। साथ ही साथ कभी-कभी अब क्या होता है कि ऐसे जो judicial review या judicial activism के पावर जो होते हैं वो कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा प्रोवाइड नहीं किया गया है। ये ध्यान रखिएगा, ये यूएसए के केस में है, ठीक है। तो यूएसए के कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा प्रोवाइड नहीं किया गया है, तो फिर भी जुडिशरी काम कर रही है। इसके साथ साथ सेपरेशन ऑफ पावर है हमारे यहाँ, लेजिस्लेशन है, एग्जीक्यूटिव है, जुडिशरी, इनके अलग अलग काम है, तो जुडिशरी इन दोनों के काम को सुपरसीड कर रही है। साथ ही साथ हमारे यहाँ फेडरलिज्म है, जो स्टेट गवर्नमेंट है और नेशनल गवर्नमेंट है वो अलग अलग एरिया में काम करती हैं और इनके बीच में सामंजस्य बैठाने का काम जुडिशरी का होता है, न कि इन दोनों के काम को हाईजैक करने का, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है कि non ideological but pragmatic assumptions, यानी कि ये जो जुडिशरी होती है इसको पावर्स कहाँ मिलती है। अगर हम यूएसए की बात करें तो यूएसए में इसको पावर मिलती है कांग्रेस से, वहाँ के पार्लियामेंट को कांग्रेस कहते हैं। हमारे यहाँ क्यों क्या क्या बोलते हैं, पार्लियामेंट ही बोला जाता है, सीधा संसद, ठीक है। तो पार्लियामेंट ही तो कानून बनाती है ना जुडिशरी के लिए। जुडिशरी में कितने जजेस होंगे, सैलरी अलाउंस की कितनी होंगी, क्या होंगी, उनका जुडिक्शन कितना होगा, ये सारा का सारा डिसाइड करती है हमारी पार्लियामेंट, ठीक। साथ ही साथ इसको जो पब, ये जो इसका इफेक्टिवनेस है ये पब्लिक एक्सेप्टेंस से आता है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि जुडिशरी जो भी ऑर्डर दिया, जब इसको लोग एक्सेप्ट करेंगे तभी जुडिशरी की इफेक्टिवनेस रहेगी, उसके ऑर्डर का प्रभाव रहेगा। जब लोग उसको एक्सेप्ट ही नहीं करेंगे उसके ऑर्डर को, तो फिर जुडिशरी का कोई इफेक्टिवनेस या उसका प्रभाव नहीं हुआ, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर जुडिशरी को ओवर स्टेप नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगर वो ओवर स्टेप होती है तो यहाँ पर इसके दौरान जो भी रिस्क इसमें आ रहे हैं उसको भी उसे कंसिडर करना चाहिए, ठीक है। तो इस वजह से वो अपने दायरे में रह के काम करें, ठीक है। यहाँ पर यह भी बताया गया कि जुडिशरी के काम जो होता है is the process of reason and judgement. Process judiciary के काम है रीजन एंड जजमेंट, जजमेंट देना, कोई जो उनके पास केसेस आते हैं उनके रीजंस को देखना। और वहीं जो पॉलिटिक्स होती है, पॉलिटिक्स का काम होता है पावर एंड इन्फ्लुएंस।
पॉलिटिक्स पावर के साथ आती है और उनका काम होता है लोगों को इन्फ्लुएंस करना। तभी तो कोई पॉलिटिकल पार्टी जीत के आएगी जब लोग उसके आइडियोलॉजी और उसके लोगों से इन्फ्लुएंस हो गए। तो पॉलिटिकल पार्टीज या पॉलिटिक्स जो होती है ना, उसकी आइडियोलॉजी ही अलग है, लेकिन जुडिशरी जो होती है उसकी आइडियोलॉजी अलग है, उसको इन्फ्लुएंसिव उसकी आइडियोलॉजी नहीं है, उसका आइडियोलॉजी है जजमेंट देना। तो इसलिए अगर यहाँ पर कोर्ट इस पॉलिटिक्स की आइडियोलॉजी को भी अपने आप में लेती है तो यहाँ पर प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। तो ये कुछ वहाँ पर यूसी के कंटेंट में बनाए गए हैं। इंडिया के केस में भी ये सारे के सारे नियम लागू होते हैं, सिर्फ दूसरे को छोड़ के, क्योंकि judicial review हमारे आर्टिकल 32 में supreme court के लिए और 226 में हाई कोर्ट के लिए सीधा का सीधा बताया गया है। तो इसलिए दूसरा जो ऑप्शन है ये इंडिया के केस में लागू नहीं होता, लेकिन बाकी के ऑप्शन अगेन ये इंडिया के केस में भी लागू होंगे। तो इन सब पॉइंट्स को याद रखिएगा, कभी-कभी हो सकता है आंसर राइटिंग में इनकी आपको मदद लेनी पड़े, इनकी ज़रूरत पड़ जाए। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट चैप्टर में मिलते हैं हम PIL, public litigation, public interest litigation के साथ। उसके बाद स्टेट गवर्नमेंट हम स्टार्ट करेंगे। चलिए, थैंक यू।